हेलो नमस्कार दोस्तों, स्टडी पॉइंट नाइन चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। देखिए दोस्तों, जनरल साइंस के अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं भौतिक विज्ञान, और भौतिक विज्ञान से जो भी एग्जाम की दृष्टि से जो क्वेश्चन बनते हैं उनकी हम लैंग्वेज के माध्यम से संपूर्ण जो भौतिक विज्ञान है उनकी चर्चा करेंगे। और इसका आज सेशन फोर नंबर चल रहा है और मैं गारंटी लेता हूं आपको जीरो से हीरो बनाने की, ठीक है ना। भौतिक विज्ञान के अंदर आपको जीरो से हीरो बनाने की गारंटी लेता हूं। एनसीईआरटी के बेस के ऊपर आपको ये सेशन प्रोवाइड करवा रहा हूं और सिलेक्शन का द्वार स्टडी पॉइंट नाइन, ठीक है ना। तो अब शुरुआत करते हैं। कल जहाँ पे छोड़ा हमने वहीं से शुरुआत करते हैं। कॉपी पेन उठा लीजिए और स्टार्ट हो जाइए। आठ बजे का सेशन, सुबह आठ को करंट और शाम आठ को भौतिक विज्ञान का करंट, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे गति है, तो गति की बात आई है तो हम आज गति की चर्चा करेंगे। तो देखिए गति क्या होती है, तो समय के साथ स्थिति में परिवर्तन क्या कहलाती है, गति कहलाती है। समय के साथ स्थिति में परिवर्तन क्या कहलाती है, गति कहलाती है। मतलब एक मिनट, जैसे माना कि एक मिनट है, एक मिनट के अंदर एक मीटर चला तो ये क्या हो गई, उसकी गति हो गई, ठीक है ना। एक मिनट के अंदर देखो कोई व्यक्ति है स्थिर खड़ा है, ठीक है, स्थिर खड़ा है, वो गति नहीं कर रहा है, तो वो क्या हो गई, विरामावस्था हो गई। लेकिन कोई व्यक्ति यहाँ से चल के यहाँ पे गया तो किस कोई टाइम लगा होगा, और इस टाइम के बीच में उसको क्या कहते हैं, इसे गति कहते हैं, ठीक है ना। यहाँ से यहाँ गया है, इसे गति कहते हैं, ठीक है। गति किस प्रकार की राशि है, तो ये गति बात करें, देखो यहाँ पे लिखा है कि भौतिक गति किस प्रकार की राशि नहीं है, तो गति भौतिक प्रकार की राशि नहीं है, ठीक है ना। गति क्या है, गति एक सापेक्ष राशि है। कैसी राशि है, गति एक सापेक्ष राशि है। बात और पूछ ले आपसे राशि से, तो गति कैसी राशि है, अदिश राशि है। कैसी है, गति हो जाएगी। उसके बाद देखो उदाहरण, उदाहरण की बात करें तो देखो चलती हुई बस में यात्री एक दूसरे के सापेक्ष स्थिर होते हैं, परंतु सड़क पर खड़े व्यक्ति के सापेक्ष यात्री वे बस दोनों क्या होते हैं, गतिशील होते हैं। तो वो चलती हुई बस के अंदर देखो, जैसे बस चल रही है, हम उस बस के अंदर बैठे हैं, तो हम उस बस के सापेक्ष तो क्या हो जाएंगे, स्थिर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, स्थिर हो जाएंगे। लेकिन हम बाहर देखेंगे कोई पेड़ पौधा है या फिर कोई व्यक्ति खड़ा है, उसके सापेक्ष क्या होंगे हम, तो उसके सापेक्ष हम क्या हो जाएंगे, गतिशील हो जाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद विरामावस्था आती है। गति तो मैंने बता दिया आपको, विरामावस्था क्या होती है कि यदि कोई वस्तु, कण, पिंड समय के साथ क्या हो, स्थिति में परिवर्तन नहीं हो, मतलब एक माना कि जैसे एक मिनट के अंदर ये पिंड यहाँ पे था, अगले मिनट दूसरे मिनट के अंदर भी ये यहीं पे था, तो इसने कोई गति किया की क्या, तो नहीं की, तो इसका मतलब ये क्या है, ये विरामावस्था है। क्या है, विरामावस्था हो जाएगी, ठीक है ना।
गति की बात करें तो गति के हम तीनों समीकरण भी पढ़ेंगे आपको। देखो विरामावस्था होती है तो जड़त्व का नियम लगता है, ये आगे हम पूरे डिटेल के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो देखो उसके बाद आता है मूल बिंदु। तो मूल बिंदु निर्देश बिंदु किसे कहते हैं? तो वो देखो किसी भी पिंड की स्थिति और गति को दर्शाने वाला बिंदु क्या कहलाता है? मूल बिंदु कहलाता है। जैसे देखो यहाँ पे क्या है, मूल बिंदु है, ठीक है। और इस मूल बिंदु से हम इस मूल मील जो मूल बिंदु पर जाते हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, निर्देश बिंदु हो जाएगा, ठीक है। तो विद्यालय जैसे माना कि यहाँ पे कितना किलोमीटर दूर है, तो दो किलोमीटर दूर है। विद्यालय घर से कितना दूर है, दो किलोमीटर दूर है। तो यदि यहाँ पे देखो दो, देखो यहाँ पे कितना, देखो यहाँ पे क्या है, दो तो क्या हो जाएगा, दो तो इसके किलोमीटर हो जाएगा, और जो किलोमीटर दर्शा रहा है इसे निर्देश बिंदु कह देंगे, ठीक है ना। तो कितना चला, तो दो किलोमीटर चला, ठीक है ना। तो विद्यालय से घर दो किलोमीटर दूर किस दिशा के अंदर है, उत्तर दिशा के अंदर। तो ये सापेक्ष राशि हो गई। किस प्रकार से हो गई, सापेक्ष राशि हो गई। देखो कैसे हुई, तो किधर चला, तो उत्तर दिशा की ओर चला। तो दो किलोमीटर किधर चला, उत्तर दिशा की ओर चला। तो ये क्या हो गई, सापेक्ष राशि हो गई, ठीक है ना। निर्देश बिंदु दोनों एक साथ हो, मतलब जो राशि है, राशि किसके साथ हो, निर्देश बिंदु के साथ हो, तो वो क्या हो जाएगी, मूल बिंदु निर्देश बिंदु हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए निर्देश तंत्र क्या होता है। निर्देश बिंदु पढ़ लिया हमने, निर्देश तंत्र क्या होता है, तो देखिए अध्ययन करने के लिए निर्देश बिंदुओं की तरह जो व्यवस्था काम में ली जाती है, जिसकी सहायता से किसी कण की स्थिति व गति को दर्शाया जा सके, वो क्या कहलाता है, निर्देश तंत्र कहलाता है। जैसे यहाँ पे कोई मूल बिंदु है, कोई व्यक्ति इधर गति कर रहा है, ठीक है, इधर गति कितनी कर रहा है, दो किलोमीटर कर रहा है। कोई व्यक्ति है इधर गति कर रहा है, कितने किलोमीटर कर रहा है, माना कि तीन किलोमीटर कर रहा है। कोई व्यक्ति है इधर गति कर रहा है, कितने किलोमीटर कर रहा है, पाँच किलोमीटर कर रहा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये निर्देश तंत्र हो जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे हम मान लेते हैं ये कौन सी दिशा हो जाएगी, ये पूर्व दिशा हो जाएगी। ये कौन सी हो जाएगी, ये पश्चिम दिशा हो जाएगी। ये कौन सी हो जाएगी, तो ये दक्षिण दिशा हो जाएगी। इस प्रकार से ये दर्शाई दिया जाता है, ठीक है ना। तो वो निर्देश तंत्र हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद आती है बात गति के प्रकार की। तो गति के कितने प्रकार होते हैं, तो गति के तीन प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं दोस्तों, तीन प्रकार होते हैं गति के, ठीक है ना। कौन कौन से होते हैं, तो देखो एक विमीय गति, द्विविमीय गति और त्रिविमीय गति। इसको इस नाम से भी जाना जाता है, वन डी, टू डी और थ्री डी। वन डी गति और टू डी गति और थ्री डी गति। एक विमीय गति, द्विविमीय गति और त्रिविमीय गति। एक विमीय गति किसे कहते हैं कि कोई यहाँ से स्टार्ट हुआ, मूल बिंदु से स्टार्ट हुआ और किस दिशा के अंदर जा रहा है, कोई निश्चित दिशा के अंदर जा रहा है, वो क्या हो जाएगी, एक विमीय गति हो जाएगी। द्विविमीय की गति की बात करें तो जैसे ये यहाँ ये बिंदु है और प्रत्येक बार ये क्या करता है, ये चेंज करता रहता है दूरी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगी, द्विविमीय गति हो जाएगी। त्रिविमीय की बात करें तो ये मूल बिंदु है और ये तीनों साइड के अंदर, ठीक है ना, तीनों साइड के अंदर क्या जा रही है, ये जा रही है, गति कर रही है, तो क्या हो जाएगी त्रिविमीय गति। अब इसका उदाहरण भी हम देखेंगे, जैसे एक विमीय के अंदर कौन आ जाएगा, द्विविमीय के अंदर कौन आ जाएगा, त्रिविमीय के अंदर कौन आ जाएगा, हम उदाहरण भी देखेंगे। देखिए हम पहले लेते हैं एक विमीय गति की। एक विमीय गति किसे कहते हैं? तो इस गति में केवल एक ही अक्ष की आवश्यकता होती है, एक ही अक्ष की आवश्यकता होती है, चाहे एक्स लो, चाहे वाई लो, चाहे जेड लो, मतलब यहाँ पे कोई सा भी एक्स लो और आपको एक अक्ष की आवश्यकता होगी। और इस अक्ष से हम चलना प्रारंभ करेंगे तो एक दिशा के अंदर जाएंगे और एक सीध में जाएंगे समान चाल से समान गति करते हुए, तो ये हो जाएगी एक विमीय गति, ठीक है। जैसे यहाँ से कोई चींटी रवाना हुई और इधर जा रही है तो ये एक विमीय गति हो गई। पटरी पे रेल चल रही है तो वो एक विमीय गति हो गई। प्रकाश की गति बात करें तो एक विमीय गति हो जाएगी और हमारी कैसी हो जाएगी, हम चलते हैं वो भी एक विमीय गति के अंदर चलते हैं। उसके बाद करते हैं द्विविमीय गति की। तो इस गति में दो अक्ष की आवश्यकता होती है। दो अक्ष कौन कौन से, एक्स वाई, वाई जेड या जेड एक्स, ठीक है ना। देखो यहाँ से कैसे, ये तो यहाँ पे क्या है, एक्स पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद ये कहाँ किधर जाएगा, इधर जाएगा, ठीक है। ये वाई एक्स हो जाएगा, उसके बाद वापस ऐसे आ जाएगा तो वाई के बाद ये जेड एक्स आ जाएगा, वापस ऐसे जाएगा तो वापस ये एक्स ले सकते हैं, यहाँ पे आएगा तो हर बार ये क्या कर रहा है, दिशा परिवर्तन कर रहा है, तो ये हो जाएगा किस प्रकार से द्विविमीय गति, ठीक है ना। जैसे सांप की गति, सांप की गति, प्रक्षेपित रॉकेट की गति और ग्रह को गति की जो गति है वो हो जाएगी मौत के कुएं में मोटरसाइकिल की गति और बंदूक से छोड़ी गई गोली की गति। कैसे, जैसे बंदूक के अंदर हम गोली डाल के उसको फेंक फेंकते हैं, ठीक है, गोली को चलाते हैं तो देखो बंदूक की गोली आगे जाएगी लेकिन बंदूक का किस किस तरफ जाएगी, पीछे की ओर जाएगी, ठीक है। और रॉकेट की गति की बात करें तो रॉकेट दाब लगाता है किसकी ओर, पृथ्वी की ओर और ऊपर की ओर लॉन्च हो जाता है, ठीक है। मोटरसाइकिल की कुएं के मौत के कुएं के अंदर मोटरसाइकिल की गति पूछे हैं तो देखो यहाँ पे क्या होता है कि मोटर ये मोटरसाइकिल इसके अंदर घूमती है और इसके अंदर घूमती है तो क्या होता है कि उसको जो दाब है, जो अब इसके अंदर जो अब अभिकेंद्रीय बल लगता है वो अपकेंद्रीय बल लगता है, उसको बाहर की ओर धकेलता है और मोटरसाइकिल अंदर की ओर चलती है, ठीक है ना। उसके बाद आता है त्रिविमीय गति। त्रिविमीय गति किसे कहते हैं, तो इस गति में तीनों अक्ष की आवश्यकता होती है, X Y Z, X Y Z. यहाँ से कोई मूल बिंदु है और इधर इधर और इधर, जैसे कोई बम फेंकते हैं ऊपर से, ठीक है, वो हो जाएगा पक्षी। पक्षी किस प्रकार चलते हैं, त्रिविमीय के अंदर चलते हैं, जैसे रॉकेट है तो वो देखो यहाँ से जैसे इस प्रकार से चलता है, कौन, फाइटर जेट। फाइटर जेट उल्टा हो जाता है और आगे की ओर चल सकता है, ऊपर की ओर चल सकता है, नीचे की ओर चल सकता है, इस प्रकार से ये त्रिविमीय गति हो जाएगी, ठीक है। पतंग की गति है, गैस के अणुओं की गति है, पनडुब्बी की गति है, मछली की गति है, फिक्स नहीं होता है, हर बार ये चेंज करती रहती है, ऊपर नीचे साइड दाएं बाएं, तो हो जाएगी त्रिविमीय गति, ठीक है ना दोस्तों।
अब देखिए इसके अंदर बात करें, जैसे आकाश के अंदर कौन कौन सी गति संभव है, तो आकाश के अंदर वन डी संभव है, टू डी संभव है, थ्री डी संभव है। लेकिन पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी के ऊपर वन डी और टू डी ही संभव है, थ्री डी संभव नहीं है। जल के अंदर बात करें तो वन डी संभव है, टू डी संभव है, थ्री डी संभव है, ठीक है ना। जैसे वन डी के अंदर कोई जहाज चल रहा है वो चल जाएगा वन डी के अंदर। टू डी के अंदर बात करें तो जैसे पनडुब्बी चलती है, थ्री डी के अंदर बात करें तो जैसे मछली चलती है, ठीक है। पृथ्वी पे ये तीनों गतियाँ संभव है नहीं है, कौन सी? थ्री डी नहीं संभव है, ठीक है। उसके बाद बात करें दूरी की, दूरी देखो दूरी क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटा समय। क्या होता है? चाल बराबर दूरी बटा समय। देखो वहाँ पे मैंने थोड़ी सी एक मिस्टेक लिखी है, ठीक है। कौन सी मिस्टेक है? गति वाले के अंदर, ठीक है ना। एक मिनट, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने आपको क्या लिखा है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप ध्यान दो, यहाँ पे मैंने अदिश लिख दिया है, ठीक है ना। अब याद आया, यहाँ पे क्या लिखना है, सदिश लिखना है। क्या लिखना है? सदिश। गति किस प्रकार की है? तो सदिश राशि है, ठीक है ना। उसके बाद हम चलते हैं वापस यहाँ पे, ठीक है। देखो किसी पिंड या वस्तु द्वारा वास्तव में तय की गई पथ की, पथ को क्या कहते हैं? दूरी कहते हैं। जैसे यहाँ से यहाँ जा रहा है तो ये इतनी क्या हो गई, दूरी हो गई है। दो बिंदुओं के बीच की असीमित हो सकती है दूरी, ठीक है। उसके अलावा दूरी कैसी राशि है? तो अदिश राशि है। चाल बराबर दूरी बटा समय, तीनों ही राशियाँ कैसी है? अदिश राशियाँ हैं। दूरी हमेशा किस प्रकार की होती है? धनात्मक होती है, ठीक है ना। विस्थापन माइनस के अंदर हो सकता है, जीरो के अंदर हो सकता है और प्लस के अंदर भी हो सकता है, लेकिन दूरी हमेशा ऋणात्मक कभी नहीं हो सकती है, जीरो कभी नहीं हो सकती है, हमेशा क्या होती है? धनात्मक होती है, प्लस होती है। गति के दौरान दूरी समय के साथ दूरी क्या होती है? बढ़ती है, समय के साथ दूरी बढ़ती है। बात करें हम दूरी की जो मात्रक की, तो खगोलीय इकाई इसका मात्रक है, प्रकाश वर्ष, पारसेक, किलोमीटर और मीटर इसका क्या हो जाएगा? मात्रक हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। सेशन किस प्रकार से आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इस इनसे आगे, ठीक है।